हम बताएंगे आपके रिजल्ट का डेट कौन सा है और जो कि बहुत ही एकदम कंफर्म डेट हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि यहाँ पर हम सारी चीज़ों को आपको दिखा करके बताएंगे, बता करके भी बताएंगे, जिससे कि आपकी डेट एकदम कंफर्म हो जाएगी। और यहाँ तक आपको एक बात और हम कंफर्म कर देंगे कि यहाँ पर कितना रिजल्ट परसेंटेज आपको मिलने वाला है, लगभग आप किस तरीके से आप लिखे होंगे, तैयारी भी की होंगी, उस हिसाब से मैं रिजल्ट आपका यहाँ पर मैं कंफर्म भी कर दूंगा, लगभग उतने परसेंट आप पा जाएंगे। और चिंता भी नहीं करने की जरूरत है, आपको रिजल्ट निकलेगा, आपका मार्क आपको मिलने वाला है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर हम आपको दिखाते भी चलेंगे, बताते भी चलेंगे। चलिए यहाँ पर वेट कर नहीं करना है आपको, तुरंत बताते हैं। देखिए यूपी बोर्ड रिजल्ट 2020 एंड इसका डेट हम कंफर्म करने चले हैं। तो यहाँ पर हम पहले बताने वाले हैं जो टेंथ कॉपियाँ थी, जो टेंथ की जो कॉपियाँ थी वो इतना करोड़ कॉपी जो है, और यहाँ पर इतनी कॉपियाँ जांची गई हैं, इतनी इतनी कॉपियाँ जांची गई हैं, अभी मूल्यांकन हुआ कहने का मतलब। और ये मूल्यांकन जो डेट हुआ था, ये मूल्यांकन कॉपी है, ये क्या है, मूल्यांकन कॉपी है, ध्यान दीजिएगा, मूल्यांकन कॉपी, ठीक, और ये उसकी डेट है, ओके। तो मूल्यांकन कॉपी जो थी हमारा 10 की 1.76 करोड़ और 12th की 1.25 करोड़ कॉपियां का मूल्यांकन हो गया। और ये डेट जो है 30 मार्च को कंप्लीट कर लिया गया और 31 मार्च को पूरा डेडलाइन जो डेट होती है कार्य दिवस उसके पहले, मतलब कहने का मतलब अगर ये ये अभी रिजल्ट करंट में भी निकाल दे तो इसके पहले पुराने जितने भी रिकॉर्ड हैं इससे ये सारे रिकॉर्ड अपना खुद तोड़ देगा, इतने पहले रिजल्ट कभी दिया नहीं है यूपी बोर्ड। तो यहाँ पर ये केंद्र बनाए गए थे, दो सौ उनसठ केंद्र बनाए गए थे। कुछ केंद्र यहाँ पर हाई स्कूल और इंटर दोनों को मिलाकर कॉपियाँ जांचने का केंद्र बनाया गया था, और कुछ केंद्र बनाया गया था हाई स्कूल अलग और इंटर के अलग। तो इस तरीके से दो सौ उनसठ केंद्र बनाए गए थे जांचने के लिए कॉपियाँ। और जो प्रीवियस ईयर, जो लास्ट ईयर इसके पहले पिछले वाला रिजल्ट था, वहाँ पर लड़कों का जो पासिंग परसेंटेज था छियासी परसेंट पास हुए थे लड़के, और लड़कियां पास हुई थी तिरानवे परसेंट जो ट्वेल्थ की था। और ट्वेल्थ की देखा जाए तो आपका उनहत्तर परसेंट यानी कि मान के चले सत्तर परसेंट लड़के पास थे और लड़कियां तिरासी परसेंट पास थी। तो यहाँ पर देखा जाए तो लड़कियों ने बीट किया था पिछला एग्जाम को अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर अब की बार भी देखना है कि लड़कियां ज़्यादा बीट करती हैं कि लड़के बीट करते हैं। तो आप ये खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन हो सकता है, क्यों अपने क्लास का एवरेज ले सकते हैं, आप खुद समझ सकते हैं कि लड़कियां बीट करेंगी या लड़के, तो ये अपने ऊपर भी देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर हम बताने वाले हैं कि इस बार भी रिजल्ट इनसे कम आने वाला तो नहीं है, ठीक है, इसी के इर्द गिर्द में रिजल्ट रहेगा। और एक बात है टॉपर की रही बात, टॉपर की बात देखते हैं तो वो टॉपर आपको पता है कि ninety seven, ninety eight, ninety eight के पॉइंट कुछ परसेंटेज आपका आता है, और जो टॉपर होंगे सामने खुद आएंगे, कोई दिक्कत नहीं। एक बात यहाँ पर रजिस्ट्रेशन जो लड़कों ने हाई स्कूल में इतने लाख रजिस्ट्रेशन हुए थे, उन उनतीस लाख हमारे टेंथ में रजिस्ट्रेशन हुए थे और ट्वेल्थ में बारह में छब्बीस लाख, तो इतने रजिस्ट्रेशन हुए थे यहाँ पर। और इस तरीके से यहाँ पर अगर हम देखें तो प्रीवियस ईयर रिजल्ट देखें। हम सबसे पहले क्या क्या करते हैं कि हम पहले पहले जो पहले प्रीवियस ईयर के जितने भी रिजल्ट हैं उनको हम देख लेते हैं, उनसे आपको अंदाजा खुद लग जाएगा कि आपकी डेट कौन सी रहने वाली है। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो है अगर हम 2019 की बात करें तो ये रिजल्ट निकला था 27 अप्रैल को। कितनी तारीख को निकला था? 27 अप्रैल को, ध्यान दीजिएगा। और 2020 का रिजल्ट जो निकला था वो निकला था 27 जून को, 27 जून को निकला था। और 2021 की अगर हम बात करें तो ये निकला था 31 जुलाई को, 21 जुलाई को। फिर 2022 को अगर हम चर्चा करें तो ये 18 जून को, 18 जून को। और 2023 की अगर हम चर्चा करते हैं तो निकला था 25 अप्रैल को। ठीक, तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं। तो ये पाँच साल का आप एवरेज ले सकते हैं कि पाँच साल में अधिक से अधिक रिजल्ट जो निकलने वाला है आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे फास्ट रिजल्ट निकला जो है आपको यहाँ पर अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो ये अप्रैल का देखिए, ये 25 अप्रैल को रिजल्ट निकला है। सबसे फास्ट जो इसमें से इतने साल में भी आप देखें तो सबसे फास्ट 25 को निकला है। और इस बार भी कॉपियाँ जच गई हैं तो इस तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं तो 25 अप्रैल का रिकॉर्ड टूटने वाला है। आप खुद दिमाग लगाइए कि 25 अप्रैल का अगर रिकॉर्ड टूटेगा तो हमारा जो 2024 का डेट होगा वो क्या होगा। खुद सभी न्यूज, ऑफिशियल न्यूज पेपर जो होते हैं, चाहे आप अमर उजाला, चाहे दैनिक जागरण, चाहे हिंदुस्तान, चाहे टाइम्स, कुछ भी देखें तो रिजल्ट डेट जो निकल करके आपके सामने आ रही है वो आ रही है आपका 15 से लेकर 25 के बीच। ठीक, 15 अप्रैल है, ये ध्यान दीजिएगा, ये क्या है, अप्रैल है, नहीं तो 15 से लेकर 25 अप्रैल के बीच में आपका एग्जाम डेट आने वाला है। सॉरी एग्जाम डेट, एग्जाम के रिजल्ट का डेट। एक बात ध्यान देना, 15 से और 25 के बीच, तो मैं यहाँ पर बताऊं, अगर मोटा मोटी बताऊं तो आप समझ के चलिएगा ये आपका करीब 20 के करीब निकलेगा। किसके करीब? 20 के करीब। क्यों 20 के करीब निकलेगा, मैं बता रहा हूँ। 25 जो है यहाँ पर रिकॉर्ड टूटेगा, तो 25 के पहले 24, 22, 23 तो आया ही नहीं सकता है, इधर उधर अगर देखा जाए तो 20 एक डेट हो सकती है, ठीक ठाक डेट हो सकती है अगर, तो 20 के आसपास आप समझ लीजिए रिजल्ट आपका आ जाएगा। ठीक है, बाकी जैसा भी डेट होगा मैं शॉर्ट वीडियो में डाल दूंगा, नहीं तो आप खुद भी समझ जाएंगे, इतना तो आप देखते ही रहते हैं। ये था ब्यौरा और आपका डेट का। एक चीज़ और हम अगर आपका रिजल्ट आ ही जाता है तो आपको काम क्या क्या करना है, कहाँ पर चेक करना है, आपको ये तीन वेबसाइट मिल रही है जो कि खुद यूपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे आप यहाँ पर चेक करेंगे U P M S P dot E D U dot I N यानी इन, फिर इसी तरीके से रिजल्ट्स, ठीक है, results dot U P M S P dot A E D U dot in पर, या अगला वेबसाइट है U P results results dot N I C dot in पर। इन तीन वेबसाइट पर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। आपको क्या करना है, उसमें आपको मिलेगा आपका अनुक्रमांक भरने के लिए और अपना कोड वगैरह अगर जो कुछ भी हो, जैसे सिस्टम अलग तरीके से चेंज कर सकते हैं वो अलग बात है। बस अपना रोल नंबर तो जरूरी है रखना, क्लास अपना चेक कर लेना, बस उसके बाद सबमिट कर देना तो आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। बाकी अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर अपना रोल नंबर डालना, हम आपका रिजल्ट वहाँ पर सेंड कर देंगे। नहीं तो वैसे भी आप अपने हाथ सॉरी अपने से रिजल्ट देख रहे हैं तब भी हमारे व्हाट्सएप पर आप या टेलीग्राम चैनल पर आप सेंड कर दीजिएगा रिजल्ट को, ताकि हम देख सकें कितने बच्चे कितने मार्क लेकर के आए हैं। तो आशा करते हैं इस वीडियो से आपको थोड़ा सा आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। अब रही बात, मैं कन्फ्यूजन एक दूर करता हूँ कि आपको एग्जाम में आप पास होने वाले हैं या फेल होने वाले हैं, तो ये चीज़ मैं करना चाहता हूँ। देखिए मुद्दे की बात बताता हूँ। सबसे पहला बात यह है कि आप जब एग्जाम देने गए हैं या दिए हैं तो आप एक बार दिमाग लगाइए कि आपका सेवेंटी परसेंट जो है, मतलब सत्तर परसेंट का पेपर हो रहा है। क्योंकि देखिए अगर आप इंटर में हैं तो थर्टी का आपका निकल जाता है प्रैक्टिकल, सत्तर नंबर बचता है। जो आर्ट साइड के हैं उनकी अलग बात है। अधिकतर पेपर जो है तो साइंस साइड से बच्चे हैं, हमारे भी तो ज़्यादा साइंस साइड से ही है, तो साइंस साइड जो उनका सत्तर का पेपर हो रहा है, और जो टेंथ वाले हैं वो उनका तो सत्तर का हो ही रहा है, उनको तो क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर सत्तर में आप दिखाइए, अगर ये टेंथ वाले पे हैं और ये ट्वेल्थ वाले पे हैं, दिमाग लगाइए, तो इनका बीस अंक का ओ एम आर छट जाएगा, ओ एम आर छट जाएगा। इसमें से उनको तो पंद्रह मिलना ही है, अधिकतर सॉल्व करवा देते हैं कॉलेज वाले या अधिक से अधिक, नहीं तो दस तो मिल ही जाता है, ये दस मिल जाएगा। अब इसमें से जो बच रहा है फिफ्टी, फिफ्टी में आपको मान के चलिए मैं तीस मान के ही चलता हूँ, तीस दस चालीस, चालीस परसेंट मार्क मिल गया, चालीस परसेंट आपको मार्क मिल जाता है, ठीक है। अब सत्तर में चालीस मिल गया यार, कितना मिल गया, मिल जाएगा। अब रही बात, आप सोचेंगे सर तीस हमको कहाँ मिलेगा, मैं लिखा ही हूँ। हमें पता है आप तीस अगर नहीं लिखे हैं तब भी मैं बीस ही मान के चलूंगा कि बीस का तो काम किए होंगे। अब बोलेंगे सर नहीं बीस का काम कैसे मैं समझू, बीस का काम तो किए होंगे। अभी मैं बताता हूँ कैसे। और ट्वेल्थ वालों के लिए बताता हूँ, ट्वेल्थ वालों के लिए जो इसमें का इनका सत्तर ये हो जाता है और तीस ये हो जाता है, तीस का इसको मार दो गोली खत्म, सत्तर वाले को यही देखना है डायरेक्ट। तो सत्तर में आपको दिमाग लगाइए कि आप इसमें आप तीस से लेकर के चालीस आप भी किए होंगे, तीस से चालीस आप किए होंगे, कैसे अब मैं बताता हूँ दोनों के लिए। एक बार दिमाग में लगाइए कि आपने जो क्वेश्चन है, अगर आपको क्वेश्चन आपने छोड़ा नहीं है, आपने क्वेश्चन को छोड़ा नहीं है, आपने लिखा है, कुछ भी लिखा है, मैं कह रहा हूँ कुछ भी लिखा है, आपने अगर लिखा है तो मार्क आपको मिलेगा। क्योंकि अगर एग्जामिनर जो होगा वो अगर आपकी कॉपी जब चेक कर रहा है तो आपका कुछ लिखा ही नहीं रहेगा तो वो मार्क देगा किस पर, आप समझिए।
इसलिए अगर आप कुछ भी लिखें, मैं कह रहा हूँ आप गाना ही लिख दिए हैं ना, तब भी आपको मार्क, हाँ गाना लिखने पर अगर चार अंक का क्वेश्चन है तो आपको चार अंक तो मिलने वाला नहीं है, एक अंक मिल सकता है, आधा अंक मिल सकता है, परंतु मिलेगा तो। इसलिए ध्यान लिखने, अब ऐसा ही गाना तो लिखेंगे नहीं, कुछ ना कुछ बना के लिखेंगे, गलत लिखेंगे परंतु लिखेंगे, हम वो इसी बातों को कह रहे हैं। तो आपने जो भी लिखा है, अगर आपने अपने दिमाग से सोचा है कि मैं सारे क्वेश्चन किया हूँ, सारे क्वेश्चन मतलब मैंने सत्तर नंबर का पेपर होता है, मैंने सत्तर का सत्तर किया है परंतु गलत किया है, तो आप दस तो सही किए होंगे, दस का मतलब दस तो आप अच्छा अच्छा क्वेश्चन दस तो सही किए होंगे। अब बच रहा है साठ क्वेश्चन, साठ नंबर का, साठ मार्क आप अंदाज से लगाए हैं, अंदाज से लगाए हैं तब भी चालीस तो आपको, सॉरी अंदाज से लगाए हैं तब भी तीस तो मिलेगा ही, तीस तो पाएंगे ही ना, क्योंकि पूरा मार्क नहीं मिलेगा तो तीस तो मिलेगा, तीस मिलेगा वो दस आपका चालीस हो जाएगा, तो चालीस अंक आपको मिल जाएगा और पास हो जाएंगे। ये गारंटी मेरी, पास हो जाए। अगर पास हो जाना ना तो आके कमेंट कर देना हमारे चैनल पर, यहीं पर कमेंट कर देना। यहाँ पर आपको डेली क्विजेज मिलते रहते हैं, क्विजेज मिल जाएगा। अगर टेंथ में तो ट्वेल्थ के लिए क्विज मिलते हैं, डेली एक क्विज, दो तीन क्विज मिलेंगे सुबह शाम और दोपहर को, तीनों क्विज क्विज हल करिए, बहुत ही अच्छे इफेक्टिव क्विज रहते हैं। और वीडियोज भी डिस्क्रिप्शन में है, प्लेलिस्ट चेक कर लेना, अच्छी अच्छी एकदम basic से हैं जिस क्लास में हो। बाकी आपके लिए जो भी कंफ्यूजन हो कमेंट बॉक्स में दे देना और हमारे टेलीग्राम चैनल व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। जो दिक्कत हो कमेंट करना। Thanks for watching and जरूर पास होंगे, मेरी यही कामना है। प्रभु अल्लाह या गॉड जो भी हो, सभी से मेरी यही कामना है, आप सभी सफल हो और अपना नाम रोशन करें। Thanks for watching and good luck.